बचनामर्द पत्रांक 164 पत्रांक तेमा परंकृपाल ले लखे छे अदभोत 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 परम अचिन्त एवु हे हरी तारू स्वरूप तेनो पामर प्राणी एवु हुँ केमपार पामु मुझे तारो अनंत ब्रह्मांड मानो एक अंश ते तने सूजाने सरवा सतात्मग नांजना मधिमा छे एवा हे हरी तने इच्छोंचों इच्छोंचोंदारी कृपाने इच्छोंचोंदारी कृपाने इच्छोंचोंदारी कृपाने इच्छोंचोंदारी कृपाने इच्छोंदारी कृपाने इच्छोंदारी इच्छोंदारी कृपाने इच्छोंदारी इच्छोंदारी कृपा लेने पोता ने आत्मा सुखना अनुभव छहे उटले भगवान जे सरवत्तम संपूर्ण सरुपाम्या के अध्भोच आत्मानो अनन्त अनन ज्ये दिये न उट जे वेधं जे जाने तेज माने उटले अमने अध्पंत तेन्त महात्मे लागे छे के अध्भोत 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 परमाचिंत्य जेनू चिंतमन पढ़ना सही शके परचिंत्य तुझे महात्म्यनो नती प्रफुलिद भाव हुँ चिंतवी पढ़ना सकूँ एवो आपनू जे महात्मे थे तेहे भगवन्त आप संपूर स्वरुपने पामाई एवा हे हरी हरी एटले भगवान तारू स्वरुप तारू जे शुद्ध सहजात्म स्वरुप तेनो पामर प्राणी एवो हुँ केम पार पामू आपनू जे सकल दिश्व तड़े लोक ने हस्ता मलक वद्ध्योई शके एवो आपनू जे अनन नान दर्शन सुख विरिय में स्वरुप छे तेनो महाराजिवो पामर प्राणी एवो शुद्ध पार पामिश्द पहना पर तदिश्व आपना संपूर स्वरुप ने सूझाणी शक्या एक एवो अन्से पढ़न नुभव थे ते अधभोत अधभूत लागे थे तो आप तो एवा अचिन तिश्व संपूर स्वरुप ने पामिश्द मेला हुवा थी, तेनो हुंक्यम ताक पुम्ष। हुंक्यम एस संपूर्शुप्य ने समझी सकूं। तो एनो अंश शुरुपनेunta judgments अधोत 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 परमach scholar, यहु bigger, हरी तारु शोरुप। तेनो पामर पाणिये वहु केम पार पामौं। हुँ, जेतारो अनन्त ब्रह्मान्ड मानो एक अंश, आखों ब्रह्मान्ड नान प्रेक्षायतु सर्व यापक छे, एव आखा ब्रह्मान्ड मानो उतो एक अंश, उतो एक अंश समान छो, अनन जीवो छे, ते मानो एक जीव छो, ते अनन्त ब्रह्मान्ड मानो एक अंश समान ये वो हूँ ते तने सुझाने एक अंश ते सरवांश में केम जाने छता अंश स्वाद थी ए सरवांश में के उस सुक चे अनू ख्याला वी शके जिमके साकरनो आखो मोटो डगलो ए साकरनी भ्यक्तियों ते आपड़े होए पैंड अनू अंश जो आपने चाखे होए तो अमो के वो स्वाद थे तेम नानियो अत्म सुखनो नुह अमन्याववा थी ए भगवान केवु संपून सुख सर्वकालने माटे अनू भवी रहा थे एमना अनूभव मा थे छता के ए ब्रह्मान नो एक अंश समाने वोजे हूँ जीव ते तने सुझाने सर्वस अत्तात्म नान जेना मध्यमाँ छे एवा हे हरी तने इच्छों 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 सर्वस अत्तात्म नान संपूर मूर सरुपनुग नान ते आपना मध्यमाँ छे आपना आत्मा मरेलू छे ए संपूर सरुप एवा हे हरी तने उच्छों इवा संपूर शुद्ध सहज आत्म स्वरुपने हुपड इच्छो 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 तारी क्रपाने इच्छो तारी क्रपा वोगरे संपूर्ण स्वरुप्राप थाई शके गई केमके मुक्ष मूलम गुरु क्रपा आपनी क्रपा थे जे संपूर्ण स्वरुपनी प्राप्ती थी शके मटे सर्वा सत्तात्मग्दान जेना मध्यमाँ छे एवा हे हरी तने इच्छो छो इच्छो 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 इच तारा संपूर सुद्ध सुरूप मां सर्वकाल ने मांटे लीद्रियवाई छोचूं के तया परमनन सुक्छे मांटे तू क्रपा कर तो अनुग्रह कर के अमे पर ते संपूर सुरूप ने पामिये। तुने भरी भरी हे अरी छोचूं हे स्रीमान पुर्शोत्तम तो अनुग्रह कर क्रपा करने अमने पड़े सुखाप संपूर सुखाप शाश्वत सुखाप के भरी अमने कोई काड़े पड़ा संसार माबूज नपड़े। जन्मजरा मन नो फेरोज नरे एउ कर और आपनी क्रपा उगरे संभव नथी माटे क्रपा कर क्रपा कर। विवेच अन्मों बे लिती याना विशे लखी छे पुजिश्वी कहे जे संपूर्ण छे जे संपूर्ण सुरूप छे तेने उव इच्छूंछू एम क्रुपालोदेव कहे छे जेना म संपूर्ण दान छे तेने उच्छूंछूं। जेना म संपूर्ण दान छे तेने एवा परमात्माने हूँ इच्छोंछूं सत्ता बे अर्थम वपराय छे। सर्व सत्तात्मग्णानें कयूं? सत्ता बे अर्थमा वपराहिछे एक शक्तिना अर्थमा अनें वीज्यों मूल्स वरूप ए अर्थमा पणते वपराहिछे सर्व सक्तात बग्दनान इतने जे नामा सर्व प्रकारे शक्ती विद्धिमान छे सर्व शक्ती मान छे इश्वर अथवा मूर्श रूप जेने संपून प्रगट छे एवा परमातमा तेने वोई चुचु अर्शात उपन महराश उद्धिस हजात में सरूप जे चुचु किमके निश्चे ने पोते पन्ण संपून परमातम सरूप छे भतामाने भगवान मा कोई अंतर नाथि मूर्श निश्चे ने सर्व जीव चे सिद्ध सम मझा जीवो सिद्ध समान छे एम कोई पन जीवा अनन सTANSPAN долж मुझना टाुर्वाराभी स्वश्वणा टांक टारारा सुर्ध संपूरं शर्चाुवें क्शिर्व मुत्याजारा क्या ओऊल टांकू प्रुप कोछे तुर्च प्रोल में पत्यांतर्व है इस उरहां काइं Varum अवे आगलनों पत्र 165, वर्ष 24, अवे क्रुपाल देनों 24 वर्ष छे, ते यहांती सरुत है छे, पत्रांग 165, मुंबई कार्थ 105, सो मुगलिश्व सुर्तालिस, सोभाग बैप उपर आ पत्र छे, एमा क्रुपाल देव करतां सोभाग बैप चुमारिस वर्ष मोटा छे, पत्रे 22 वर्ष ना, जेरे मल्या तेरे क्रुपाल देव 22 वर्ष ना ने 66 वर्ष ना था, चार पची एक वर्ष परी गयो छे, एमने 24 मुं वर्ष बैठू छे, तो तेमने 60 मुं वर्ष बैठू हो से, वडील छे, पिता समान छे, फिले लखे से, परम पुज्य, केवल बीज संपन, सरवत्तमु कारी स्वभाग्य भाई मोर्वी, परम पुज्य केवल बीज संपन, केवल नान्नु बीज, जेने प्राप्ठे, इना थी युक्त छे, संपन्चे, एवा श्री स्वभाग्य भाई, जेनामा सत्पुर्ष प्रत्ये प्रेम शे तेनामा केवड नाननु बीच प्रम्चारजी विवेचन में कि जेनामा सत्पुर्ष प्रत्ये साचा अंतरनो प्रेम शे साची भक्ती शे जेना रदेमा भगवान प्रत्ये भगवान गुणो प्रत्ये तेनामा केवड नाननु सम्यक्त दर्शन आत्मग्नान ए बीज मौतिज व्रक्ष थाईचे बीज रोपियो है तो दिमें दिम मोटु जहार थाई अने सेक्डो जीवों ने चाया आपी सके तेम सम्यक्त प्राप्त थाईज के वलनान प्रक्टेचे अने सम्कीत के वलनान बीज के मावे साप्रदे यम नियम रोजे अपने बुलिये चे परप्रेम प्रवाह बढ़ें प्रभुसे सब आगम भेद सूर बसे वह के वलको बिज ग्यानी कहे निज को अनुभाव बतलाय दिये परप्रेम प्रवा परप्रवा परप्रदार्तो प्रते आपनी ये प्रिती रहली छे एनो प्रवा एनी धारा परप्रेम प्रवा बढ़ें प्रभुसें परप्रते नी प्रिती हटी जई मटी जई अने भगवान ना गुणो प्रते जो लागें तो ए समकीत नुबीच पामें केवल ना नुबी समेक दर्शन पामें पर प्रेम प्रवाह जम जल नो प्रवा होय ते प्रेम नो प्रवाब बढळें प्रभूसें पभुणा गुणों प्रते जो वदें तो सब आगम भेज आगमो नु रहस्य आगमो जो आजवान पड़ें नुझे मूर भोतत्त वस्वुचे नार्दे मावी वस्य परम प्रेम अने पर इटले परपदार्थ प्रते नी प्रिती अने पर इटले उत्करस्ट अर्थपन दाईचे। अने पर इटले पर इटले पर इटले उत्करस्ट अर्थपन दाईचे। निस्प्रपुरुष्चे जने कहीं जोईतुई नथी ते वो परम पवित्र आतमा तेज सत्कुरुष्चे परम पुरुष्चे। अने परते प्रिती जो हुए तो आपड़ा आतमा पर पवित्र बनतो जाए। पड़े सहिजे बनतो नथी येवा पुर्ष्चे प्रते प्रेम आवो ये सहलो नथी। येला तेना घणी घणी येना वचनों जो विछारणा थाए। तो येने सू प्राप्ती करी। ने आपड़े केवा दोसी चेपता ना दोस जो येमना गुण जोए। तो येमना प्रते प्रेम आवे। सहिजे प्रेम आवतों नथी। अने ये प्रिती येना दीनी येना वचनों ती हटे घटे तो ये भगवान प्रते बदेश। प्रिती अननती पर थकी। परपदार तो प्रते ये आपड़ी प्रिती किटली पढ़ेली छे। अनन्ति, यह अनन्त काल थी यह परपदार्तो प्रतेज प्रेम करेच, यह सत्य जानियु न थी, इसले अना प्रते प्रेम क्या थी आवे, इसले प्रेम प्रवाब बढ़े जो प्रभूस है, वस्तु सरुप समझाए, सब आगम भेद, बदा आगमों नो रहस्ते सूच है, आत पाणेनु काम थाई जया, ले प्रुपादवे गान्दी जी सातेना पत्र बढ़ मो लग्यूंँ, के भक्ती एग्णान नो हे तूछ, अने ग्णान नो हे तूछ। प्रेम रूप भक्ती विनाग नान शुन्य मिंडू जीरो। तमने भगवान प्रते प्रेम छे नती। जानों चयों तो क्या बदू माझे लिदू। पर सू काम नू। तमने भगवाल ना गुणो प्रते प्रेम उत्पन ना थयो तो यह वांचे लू नकामू छे अर्था तमने तमारा आत्म गुणो खिल्वी न सके तमार अंदर रहंकाराव से का बीजाने केवानो भावत से आने बीजाने बताओनो भावत से आने एज शास्त्र एना माटे शा बनी जासे जो भीजाने जो वार बताओनो भावत मा लागे तो इतले पर प्रेम जो सक्पुर्श्रे अंतर थी लागे तो यहनू काम अवश्य था इले सोभाग भाई मों इभी प्रिती जन्मी छे कृपाल दे प्रते अत्यन प्रेम आवियो इतले कह छे सोभाग भाई ने एकदम विशेशन केवल बीज संपन के माप्यूं केवी प्रिती कृपाल दे प्रते अमने थही छे परम प्रेम आवियो छे प्रेम बगर सध्धा आवे नी सध्धा वगर अंदर परिणमे नी जीवन मां अंदर उत्रे नी अना वचनो माटे ज सत्पुर्ष पत्ते भक्ती करवानू केच सत्पुर्ष ने कही आपनी भक्ती नती जोईती एदी अमने सु मड़े कही पैसा मड़े एमने तो काई नसी जोईतु और भक्ती करिया वगर आपड़ा निरूपदेश परण में नी माटे ये भक्ती नुग नानियो निरूपण करिए छे हे भी भक्ती करिपाल दे प्रते येमने आवी येटले येमने विशेशन करिपाल दे लगाड़ियों के परम पुझ्य केवल बीज संपन सर्वत्तम उपकारी पाचा केवा पुर्शो छे किंचित मात्रपन येनना बड़े उपकार थयो तो येमनों उपकारी भूलता न थी समारतिमने आत्म स्मृती थई आत्म स्रुपन विशेश मन थईउं तो तम्हें उपकारी थया निमित बन्या तेम पाचा सर्वत्तम कारी श्री सोभागे भाई मोर्बी अवे लखे छे आपना प्रता पे अत्रा आनंद वर्ती छे आपना प्रता पे ले आपने क्रपा थी अथवा आपनी सत्संग वर्ती थी अमने आनंद वर्ती छे के आपना जेवा जिवोनों अमने समागम थेओ आमने आनंद छे क्रुपालो देवने पोतानों रदे क्या खोलूं एवो कोई मान्त देखातो नो तो आवा स्वभाग भाई जेवा परम जिगनास्तु बुजुर्ग थरेल मढ़िया व्या तो आपन प्रता पे अत्रा आनंद वर्ती छे अने प्रभू प्रता पे उपाधी जन्द वर्ती छे प्रभू एटले कौन प्रारब्द कर्म नो उदे बाकि प्रभू के या उपाधी आपता नहीं थी कोई ने प्रभू एटले प्रारब्द उदे कर्म प्रता पे तो आ उपाधी जन अपाधिमा बैठा चीए तमारी क्रपा ये सत्तंग नो जोग बने चे माटे आनन वर्ती चे उपाधिमा तो शुँ आनन दावे पन तमारों समागम थाई चे तेरे गनान वार्ता थाई चे अने खुब आत्मा उलासित परिणाम ने पौमे चे आपना प्रताप यत्रा आनन व जो करती चे हमें लग्या थे भगवान परीपून सर्भ गुण संपंध के वाई चे परमात 마음에 पुष्वत्तम ने भगवान के वाँ चे परीपून संपून सर्भ गुण संपंध यम न कोई पने गुण यमखामीद लथे भगवान परीपुन सर्भगुन संपन्द केवाई छे जगत्मा के भगवान मां तो बधाज गुनों छे तथा पी तोपां एमाई अपलक्षन की होचान थी विचित्र करूँ ए जैनी लिला तिया आधिक सू केऊ के परमात्मा थहीने अमने आज जगत्मी अंदर आवा उपाधिमों नाखे बेदान पूसु के इश्वर से जगत करता तो आवा इश्वर के अमने आभी उपाधिमों नाखी दिदा विचित्र करूँ ए जैनी लिला तिया अधिक सू केऊ भगवान ने मीठो ठपको छे के भगवान अमारा जेवाने आवी उपाधि हमें एक अंश मात्र पणिया रेवा नतीचता हमें आवी भेंकर उपाधिमों ने तमें मुकिद्दा हे प्रवु आतमें सू विचित्र लिला करी भगवान परिपुण गुण संपन केवाए चे तथा पियम अपलक्षन के उचान थी बिचित्र करुए जनी लिला तिया अधिक सू केऊ हवे केछे के सर्व समर्थ पुर्षो आपने प्राप्त थेला गनान ने जगाई गया चे सर्व समर्थ पुर्षो सर्व महतमाव नानी पुर्षो आपने प्राप्त थेला गनान ने जगाई गया चे आपने जे ग्नान प्राप्तिव साची समझ के भक्ति विना मुक्ति न थी इवी जे भक्ति तमारा अंदर प्रगण थाईचे इस साचु ग्नान नू कारण थे एने जे सर्व ग्नानी पुर्शोग आई गयाचे प्रभु भक्तित्या उत्तम अग्नान प्रभु मेलववा गुरु भगवान प्रभु भक्तित्या उत्तम अग्नान प्रभु मेलववा गुरु भगवान गुरु ओलखवा घटवैराग ते उपजवा पुरविक भाग तेमा नही तो कई सतसं तेमा नही तो कई दुखरं प्रभु भक्ति त्या उत्तम ग्नान पहला भक्ति पचिक दान किमके परम प्रेमरु भक्ति बिना दान सुन्य छे जिया प्रभु प्रते भक्ति प्रक्ति साथी इले संसाराप्ते कई विरक्त भाव आवे विराग भाव आवे तेमा उत्तम ग्नाननु मंढान थे उरुपान थे प्रभु भक्ती त्यां उत्तम्ग नान अने प्रभु मेडवा तो गुरु भगवान पच्छे आउसे इले प्रभु भक्ती जाँ छे त्यां उत्तम्ग नान छे अने प्रभु मेडवा गुरु भगवान गुरुने भगवान गुरु नमु आयरियानम आचारे भगवन ने मारा नमस्कार हो इवा आत्म नाणी आचारे भगवन ने मारा नमस्कार हो के जनान द्वारा ग्नान पामिनें भगवान अर इहंतनों सरुप समझी सकूँ सद्गुरु ना उपदेश चमान समझाए न जिनरुप समझावन उतकार सो समझे जीव सरुप सद्गुरु जे आपने भगवान देव सत देवनु सरुप सत धर्मनु सरुप समझावे तो जितार समझाए आपणी मती कलपनाए भगवान नुझे अचिनते सुरूप चे न समझाए केम के भगवान ना सुरूप नुभव तो सद्गुर्ने छे के के वू सुख नुभवे एकले सर्व समर्थ पुर्षो आपने प्राप्त थेला गनान ने जगाई गया छे एक नान नी दिन प्रती दिना आत्माने पन विशेस्ता थे जाई छे प्रहु प्रते प्रहु प्रते तमने परम प्रेम प्रक्टो सर्व महात्मों एज गाई गया छे भगवान नी भक्ती जगरवा कहीं छे तो एक नान सम्मिक थे अने एक नानी दिन प्रति दिन आत्माने पड़ विश्यस्ता थती जाएचे ये लिए हमने पाण ए भक्ती प्रति अत्यंत प्रेमावत हो जाएचे इश्व विजेजी महराद आपने जे स्तावन सावारम बोलिये विद्वान छे के लए काशी जेने क्यों क्यों भणिया गया तेश्व केछे मुक्ति थी अधिक तुझ भक्ति मुझमन वसी जेहसों सबड़ प्रति बांध लाग्यो चमक पासान जिमा लोहने खेचे से मुक्ति ने सहज तुझ भक्ति रागो भक्ति रागो मुक्ति ने सहज खेचे हमारे मुक्ति जोईती देचे हमारे तो भक्ति जोईचे के जो भक्ति हैसे तो मुक्ति हैनी मेरे खेचाई ने आवसे पर जो यह थे मुक्ती पर भक्ती नहीं करूँ तो मुक्ती नहीं आवे हैंने वगर मांग यह भक्ती यह से अंतरमा तो मुक्ती यहनी मेरे खेंचाई नहाँ से लो चुम्बक होए तो यहनी मेरे लोखणने खेंचे पड़े मों चुम्बक जो ये चुम्बक न होए तो काम न आवे भक्ती रुपी चुम्बक होए ते यह नि मेरे लोग करने कहसे एम कृपाले केछे के एक नानी ये भक्ती सईद नानी दिन प्रती दिन अमने आत्माने प्रविश्यस्ताथ हती जाए छे हूँ धारुचों के केवल नान सुधी नी महनत करी अलेखे तो नहीं जाए आप प्रमाने परम प्रेम भक्ती सईद ठेट केवल नान सुधी नी महनत क करेली भक्ती मिथ्या थायज नहीं यह ने अंते केवर द्नान पणापे पर अंतर नो साचो प्रेम हो जुए उपर उपर नो नहीं अन्या उपर दी भगवान प्रते के अमने प्रेम शेने आपनो प्रेम संसार्मों पड़े होए कुटु मा धन मा मान मोटाई वगेरे मा तो तेरी याद आवय करे तो के तने भक्ती या ना थी तो उपर उपर दी बोले साची भक्ती ना थी जहां अपनी अंतर नो साचो प्रेम होए तियां जहां अपनों मन जाए हखो दिवस मन क्या रे जहां प्रेम होए तियां रे के वुज न पड़े एनी मेरितिया आपरती रहे इतले केछे केवर हुँ धारूचों के केवर नान सुधी नी मेहनत करे लिए अलेखे तो नहीं जाए जो भक्ती है थे केवर नान सुधी नी मेहनत करे लिए अलेखे नहीं जाए यहना द्रश्टान सास्त्रों मा छे अपड़े पुजाम ही बोलिये छे जिरन सेटन द्रश्टान केवी भावना भावे भावना भावता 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 ज केवल नान पामी जा पर आतो वच्चे भगवान नो महावीर नो पारणू थाई क्यों वीजे खिला तो रोज भगवान जेन कहियावे भगवान अउपास थे भगवान चातुर माँ चार मिना नो पास करयाओ प्रजान आज उपास थे कले पारणू करते भगवान मारत्या पारणू करजो रोज जेन कहियाओ हम करता करता चार महिसा महिना थे गया आजे तो वे जरूर भगवान आव से चार महिना न उपात करे अलागे से इला माटे यहने तो सेरी पाणी छंटा आवे भगवान आव से तोरण बंदा आवे बदी मिठाय उनों थाल भरावे भगवान आव से हमारा धहर भगवान पदार यहो प्रेम पारने जोया करके भगवान आवे हमना आवे हमना आवे हमना आवे हैं यह भाव पुजाम आपने बुलिये छे हरे जीरन सेठ जी भावन आभावे हरे पट कुल जरी पथर आवे रे महावीर प्रभोगर आवे हरे पट कुल जरी पथर आवे रे महावीर प्रभोगर आवे हरे उभी सेरी ये जड़ छंट कावे हरे मेवा मीठाई थाड भरावे आवी रिते पेला मलकीज अनिक भावना भावे छे भावना भावता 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 एकला उच्चा परिणाम थही गया के ठेट बारमा देवलोक सुधी तो पोची गया एक्टू पुणि माधी लिदू इतला महसों थही गया के पाणू भगवान जीर्ण सेटने तो आव्यानी औने पूरण सेटने तेया थही गयो अरे एक दुन्दुभी वागी भगवान तो पाणू थही गयो बस परिणाम भाव थी ठेट बारमा देवलोक सुधी नुपुणि माधी लिदू भक्ती भक्ती परम प्रेम रूपा भक्ती ये प्रेम नुपरम रूप छे इविरते भगवान रुशब देव जे थहा अपड़ा पहला तर संकार एमाई कारणा आच्छे ये आगला पहला भामा धनावा सेथ हता ते एक वार पोते पैसे तो गाड़ाओं में बदो सामान भरीने जता बीजे कामेज़ पहला की मोटरों के ये तो हती नहीं ये तो काफलों न काफलों बदा साथे जाए ये ले कोई महात्मा अचारे भगवन तो गेरे करूं के हमें समारी साथे आविस हूं हमारे जवुचे बिजय अलमतों के पधारों बहुत सारों वो उल्लास पुर के हमने था कई साथे ले लिदा हवे अटला वदा तेकड़ों मान सो एमो ये तो धना वसे बुली जगया अच्छा वदा साथे बुली जगया एमनी को संभा ले वानू पजी गणा वक्ते ज़रे काम ती के निवरत थे आ ते आरे आदा हूं करे ये महात्मा ने में हाक इन साथे ले दा एमनी में संभाले ने लिदी तर तेमनी पासे जेने कैशे के भग्वान मैं बहु भूल करी है मैं आपनी संभाले ने लिदी तरे मात्मा कैशे के साथे गणाई छे तमारे कोई लेवी ये जरूरी न थी ये गणाई बदा छे हमने आहर पानी मणी रहे छे तो के आजे तो आप पधारो मारे गहर पधारो, शेले ए आहर लेवा पधारे छे, अने त्यां इमने इतली बदी भक्ती आवी गे मनमा, के उसूं आपों ने सूं करूं सूं नहीं करूं, पर धर्मा जोय दे भी जो कही छेज नी, ते वक्ते आवया महात्मा तेरे धीत आजू आवेलो पडेलो, से खुब भक्ती सईथ खुब आपपाला जया, के जाने बधू जापी दों, एवा अत्यन्त उत्क्रस्ट भावती परणाम थी, तेहां तिर्थंकर नाम कर्म प्रकर्ची नो बंद पाड़ी देश, भक्ती, भग्वान ना गुणों मा एमा अद्भूत ताकात छे, ए बधा कर्मों न तोड़ी ना खे, प्रवशी के प्रभू भक्ती ये तो करोणों कर्म नो बुसाड़ी ना खे, आम गोटो वाली ने, आ दोशने काड़ों आ एक साथे बधा बली ने खला सही जाए, पड़ेवी भक्ती प्रवशी के अजुआ जीवने आवी ना थी, प्रभू हरक आवेओ छोक्राना के लगनमा जे राजी था, एवो पने ने हरकिया न थी आवेओ, लेकिया थी करम बड़े, एवा बिजया एक चंपक सेड अता, एपन एवी रिते, एक माहत्मा आव्या, तेमने घी वरावेच, वरावता वरावता आको पात्रू भराई गयो, ए माहत्मा तो गण आनी पुर्ष्टे, ए जो ही रियार्चे गानी भाव पर्णती एकली बदी बदी रही थे, के आपता आपता ठेट सरवार से दी विमान सो दी पहुंची गया ना भाव, ए थोड़ू का आगल बदेवते केवल नान थाई जा, जिन से अतनी जें, पानतिया सू थायूं, एन उतरता, उतरता, पाचा, नव ग्रेवेक थी नीचे, बार्मा देवलोग सुधी आवी गया, अने मात्मा ने तुछ आप नीचे आवी जैसे, तो थोब, थोब, थोब भई, क्या थी पढ़ मा, पढ़ मा, तो क्या थी पढ़ूं, परिणाम थी पढ़ मा, समझी क्या भाव थी अवे तुछ पढ़ मा नीचे, तो या बार्मा देवलोग क्या ने सिर करे दिदो, तो भाव बड़ो संसार में, भावे जिन्वर पुझिये, भावे दीजेदान, भावे भावना, भाविये, भावे के वालतनान, भावती करो बदीके, देखाओ माटे नी, भावती जि अब दा उर्षो भावती केवलनान लए जाए छे. इतले हिए खुरपाले केछे, ऌुद हारू छुके केवलनान शुदीनी महनत करे लिए लेके तो नहीं जाए. शुदीनी महनत करे लिए रदे नहीं जाए. मुक्षनी आपने काई जरूर ना दीत. कृपाल दिसु के मोक्ष नी आपने काई जरून नथी केम तो के मोक्ष तो यहनी मेले हवानों छे कारण उपासे जेना तो कार्यत हवानु छे कारण उपासे दुखना तो दुखा खर मुझवे जो कारण साथा होए तो कार्यत है आवगर रेवानु नथी एशो विजय जी नी जेवी गाथा जे कृपाल देटा की मुक्ती नती जोईती है अमारे भक्ती येवी बिजी कोई एक गाथा छे मुक्षनी आपने काई जरूर नती पर सुजोईये छे आपने निशंक पणानी, निर्भय पणानी, निर्मुझध पणानी अने निश्प्र पणानी जरूहती ते घणे अंसे प्राप्ती जनाई छे अने पूर्ण अंसे प्राप्त कराववानी करुणा सागार गुप्त रहेलियानी क्रपात हसे एम आशा रहे छे क्रपाल देटा आपने तो सुजोईये मुक्ती ना कारणों मेडवा छे मुक्ती मारे जोईये मुक्ती जोईये पन मुक्ती जे बड़े मड़े ये कई करिये नी तो मुक्ती क्या थी आवे मारे हिरो जोईये हिरो डाइमंड हार जोईये पन पहिसा कही छे निने मेडवा न थी तो हिरो क्या थी मड़े तेम आपने तो के निशंक पड़ू जो ये पहला निशंक ता थी निर्भैता उत्पन थाईचे अने पजी असंग ता आवेचे ते थी एकले पहला तो भगवन्त मन्ना कहला तत्तो मा निशंक पड़ू ए सम्यक नशनू पहलू आँग निशंकी तम शंका नहीं भगवाने के तो परमस्थे भगवाने जे छपद कया के छद्रव्य कया के साथ तत्व कया नवपदार्थ कया ये बदू ये मच छे तत्वार शद्धानम सम्यक दर्शनम एम निशंक पड़ू पहला आपने जो निशंक पड़ाणी जरूर छे अने पची औना ति निर्भय पड़ू आवे छे भगवाने के तो आत्मा चो कोई काले मरतोज न थी तो ये निर्भय तहीं जाए छे निशंक पड़ाणी निर्भए पड़ाणी निर्मुंजन पड़ाणी पजी मुझवन बदी मटी जाई छे अने निस्प्रपनानी जरू हती निस्प्रुहता काई जिन जोई है जितली इच्छा से परपदार ने येतनों दुख छे निस्प्र से त्रणम जगत निस्प्रव व्यक्तिने आपकों जगत तनकला बराबर छे जिने कई नहीं जोईतु हैं ते कले आपने बोलेला गो धन गज धन रतन धना कंचन खान सुखान पर जब आवे संतोस धन सब धना धूर समा पर पर संतोस भाव आवी गयो जिने माटे गम्में एटनोँ है धूर जिवसु करवाना है जे सत्पुर्षन आस्प्री छे जेने साते व्यसंदों त्या करी दिलो एने पैसाने करवा चे सुँ विशेक सायनी भृत्यों जेने हटावी छे मटाडवी छे वेराग उप्षम मों जीलवू छे एने आदन्ने करे सु सू कामने उपादी जन्य छे इडले केछे निर्भै पनाती निर्मजन पनानी प्राप्ती अने निस्प्रा पनानी जरूर छे निस्प्रत थवानी जरूर छे अने ते घणे अंसे प्राप्त ही जनाई छे कृपल के अमने आ निशंग पणू निर्भैता निर्मुंजन पणू निस्परता घणे अंसे अमने प्राप्त है छे अने पूर्ण अंसे प्राप्त कराववानी करुणा सागर परमातमा एक गुप्त रहल्यानी कृपा करचे जी गुप्त रही छे ते पन अमने आपसे एनी कृपा थासे अना माटे एम आशा रहे छे छता वड़ी एथी अलोगिक दसान इच्छा रहे छे त्या विशेश कूं केऊन एथी पन विशेश अलोगिक संपूर्ण दशा प्राप्त करवी छे तेनी इच्छा रहे छे त्या विशे सुंकेऊ प्रभु प्रत्य पर्म भक्ती करिने हमारे तो केवर नान प्रक्ता हूँ छे जवु गौतम स्वामिये भगवान महवीर प्रत्य करू अत्यन्त प्रे भगवान प्रत्य गौतम स्वामिये करेो तो तेना फ़र्मा केवर धान जावू केम के भगवान तो राकरता जनोता हमारे तो एवु जोये छे अलोकिक अनो तेवी ये थी अलोकिक दशानी चारे छे त्या विस्वे सुकेवू अनहद ध्वनीमा मना न थी पन जाडी घोडानी उपादी श्रवन न सुक थोडू आपे छे निब्रत्य विना अही विजो बद दुए लागे छे अनहद ध्वनीमा मना न थी तुही तुही नी रटना रे छे परमात्मनो जे सहजात्म सरु संपूर सरु प्राप्ती नी दिरंतर इछा रे छे अनहद ध्वनी येले तुही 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 नी रटना एमा खामी न थी मना न थी पन गाडी घोडानी उपा पना अने उपाधी माने छा गाड़ी घुडानी ये ते सर्व सकवर छे पना उपाधी ते श्रवणनों सुक थोड़ू आपे छे नानी पुर्ष्णों ना वच्चननों श्रवण तेनु जे सुक छे ते अना वड़े थोड़ू मले छे सुबाग में लेदे तेमारों समागम ना थी था तो नानी पुर्ष्णा वच्चनों नी चर्चा विचारनामा आ बदू बाधक थाई छे गाड़ी घुडानी उपाधी श्रवणनों सुक थोड़ू आपे छे निवर्ती विना अहीं बीजों बद्धुय लागे छे निवर्ती न थी आपरम प्रवर्ती मां अमारों आतमा यहां रेवा इच्चतों न थी पण इश्वर नी च्छा एटले प्रारब देवा छे एटले रेवू पड़े छे गाड़ी घोड़ानी उपादी श्रवणनों सुक थोड़ू आपे छे निवर्ती विना यहीं बीजों बधुय लागे छे जगत ने जगत नी लीला ने बैठा बैठा मफत मां जो यह छे हमें आज जगत मां बैठा छीए आज जगत मी जे के लीला लोकों जे करी रहा छी आखो नाटक छी दानियों ज़श्थी में बदा नाटक करे छी गरीब नों के धनवान नों बदू नाटक देनाये छे में अने पोते कोईपन मा रागवेश करया वगर मफतमा बुदू जोईये छे इले साक्षी भावे जोईये छे कोई मामने रागे ना थी कोई में द्वेशे ना थी कर्मने आधीना खुँ जगत प्रवर्ती रहु छे इल्या जगतनी लीला ने हमें मफत्मा बैठा जोई है छे पैसा नहीं कोई जरूर ना थी आप अधीक नानियों से नाटक जनाई छे मनीला सोभाग वे ने तेहां कृपाल ले गे ला साहिला नहीं मुंबोई मानीला लावे सोभाग वे इन दिकरा तो के मारे नाटक जोवा जोँचे तेहरे कृपाल ले ग्यालेरी में उभाग बतावे के जो आप दूसूँचे कोई धन्वान जी रहा छे कोई गरीब कोई भिखारी कोई तो मांड पेट भरवा मांगे छे यहने कोई मोटा सेट गोडा काड़ी बगेर में जी रहा तो के आप दूसूँचे आजो साक्षात नाटक पेलू तो बनावटी छे बनूसूँचे यह वो भाग इने बता ले उने पर अंदर असर करी गई के खरे खर पेलू तो बनावटी नाटक छे खरू नाटक तो आचे एम कृपा ले के छे जगत ने जगत नी लीला ने बैठा बैठा मफतमा जो ये छे आपनी कृपाई छोच सुबाग बे लेके आपनी कृपाई छोचोँ अर्तात आपनो समाग में छोचोँ आपना निमिते सत्तंग वार्ता वगेरे थाय तो आत्मा विश्चे सुलास प्रणामने पामे माटे आपनी कृपाई छोचों भी अगनांकित राय चन्ना प्रणा अगनांकित राय चन्ना प्रणा हाफ अत्र पुरो थे ये नाव इस्थे परप्रेम प्रवाह बढ़े प्रभुसे सबयागम भेदत युरबसे वह केवल को बिज ज्ञानी कहे निजको अनुभाव बतलाय दिये प्रम्चायर जी पना टांकी गाथा जेनामा सत्पुर्ष प्रत्य प्रेम छे तेनामा केवल नाननुँबीच छे ले भक्ती साची जना रदिमा प्रक्ती तेने केवल नाननुबी सम्यक दर्शन रोपाय क्यूं भेवार सम्कीत साचा देव गुरु धरम्प्रत्य साची श्रद्धावे तोच भक्ती आवे और ये भक्ती साची जनामा सत्पुर्ष प्रत्य प्रेम छे तेनामा केवल नाननुबीच छे आत्मा पोताना अनुभावतीच देखाय छे गम्मे तेटली विकट वाटे पन परमार्थ प्राप्त करवानों छे अत्मा आमके देखाई ली ए रूपी पदार्चे चर्म चक्षु गोचर नसी चामडा नागती नहीं देखा तेले आत्मा तो अनुभव थीक जण अनुभव गोचर मात रहुते जनान जो गम्मे तेटली विकट वाटे पन परमार्थ प्राप्त करवान छे तेले आत्मा नुभव था ए विकट वाटे पन करूँ केम त्यावी जोगवाई बारवार नथी आउते नम्मे तेटली विकट वाटे पन परमार्थ प्राप्त करवानों छे परम प्रेमावे तो पराभक्ती बन था परम प्रेमावे उतकर्ष्ट भगवान प्रत्य तो पराभक्ती था हात्माने परमात्मानों एक रूप थे जो एकता भक्ती अन्या कली कालमा मुक्ती मार्टे ना थ्रण मार्चे नान मार्ग क्रिया मार्ग ने भक्ती मार्ग ए सर्मों श्रेष्टे भक्ती मार्चे नान मार्गे तो असाद अभीमान अभी जाए अत्वा क्रिया मार्गे असाद अभीमान नान मार्गे तू जानी गयो मने बदी खबार एपन आगल वदी न सके ये अटकी पड़े के उपर गुरु न होई तो इने क्रिया मारगे पनद सक वैविवान थाई जाए वहवार आगल सिद्धी मोह ने पुजा सतकार दी योग ले तियां पने आगल वधाना गहां चांच सोचा छे जेरे भक्ती मारगे हो छे कि वो कई जानतों नसी भगवान ने ये करिया करूँ ते नाथी अहंकार टड़े स्वचन टड़े सीधा मारगे चालू जवाए ये वो भक्ती मारग क्रुपाल ने के छे अनि आक आलमा फिर मरणी चली गड़ी सबी आज आ रादवायोगी चे मुक्षुन ए धुरंधर मारग मने लागे चे प्रपाल देखे प्रमचार जी ए एक गाथा लखी चे प्रग्नाव उद्मा हारे आ कड़ी काले तो सर्वसंतनी सीखा मन आ उरे धरो रेलो हरे वाला सदाचर्ण पन सेवो धरीब हरे वाला सदाचर्ण पन सेवो करी विचार जो हरे वाला सदाचर्ण पन सेवो करी विचार जो एक लक्ष थी अकाम भक्ति आदरो रेलो मात्र आतमार थे भक्ति ने जादरो अने सदाचर्ण तो सेव जोज विचार करन केना वगर मार्गनी प्राप्ति जोच ये तो पायो छे सदाच आचारो प्रत्मो धर्मा सब्त व्यसंत्याग वरे ये तो जीवना पहलू जोई है नहीं तो धर्मा आराद्बान योगे जथी आवी सदाचर्ण सेवी ने भगवान ना गुणो प्रत्य प्रेम कर जो जगत ना आवधा ख्षनीक नाश्वन्त वस्तो प्रत्य ना प्रेम ने दूर कर जो तो के जरूर नाद प्राप्ति था स। एले परम प्रेम आवे तो परा भक्ती पन था पुर्शार्थ के नकामों जवानों न थी मुक्ष ना कारणों मल से एले मुक्ष तो एनी मले मल से मुक्षना कारणों से वेतो मुक्ष आवेज ह dopamine आवेतो के री आवेज पर बावडियों आवेने के री इछे तो न आवे पढी तो काटा जावे एं मुक्षना कारणों मलसे अकले मुक्ष अनि मेलेयाव से सम्यक दर्षन थाए त्यारेज वस्तु प्राप थाई छे सम्यक दर्शन थाई त्यारेज वस्तु प्राप थाई छे के वड़ नान मोक्ष बद्धुए थाई छे पर सम्कीत होई तो शंका भय मुझवान एवदों सम्यक तो ना थाई तिया सुधिरे सम्कीत थयों के संका गई हात्मा नुभावज थाई गयो साक्षात वेदन तो भय गयो निर्भय थाई गयो अब हुम अमर भय न मरेंगे केम के मिठ्या तो गयू हुम मरीजयों सो ये भावज गयो या कारण मिठ्यात्वदियो अंद्गर जी माराज के हमें तो अमर भय गया जीवता अमर थेगया हमें कोई काड़े मरवान जो थी हाथ हमारी मिठ्या मान दिता हाती के में मरी जीए छेए ये टड़ी के हमें आदेश छेएज नी सरी हमार उस रूपज न थी हमें तो देती भिन्न आतमा छी ये अमारी मृत्यु छेनी आतमा ने जद्म जरा मृत्यु छेनी ये तो अजर अमर अने अविनासी पदार छे अजर अमर अविनासी ने दिहा तीत सरुप छे देती जुदू सरुप छे एम शंका भहे मुझवने बदो सम्यक तो थायत यहां पच्चार सुदीज रहे बची पची ना रहे पर मान आवे तो सम्की जतुपन रहे गुण प्रक्टियो सम्यक दर्शन मने थाई ग्यूँ एम जो मानी लिद्यू तो सम्की जतु रहे से अहंकार भी जो था पर मान आवे तो सम्की जतुपन रहे मान जाए त्यारे भगवान हात आवे मान जाए त्यारे भगवान हात आवे लगूता मा प्रभूता वसे प्रभूता थी प्रभू दूर खोटे लगू थे ही ने भगवान पासे विने करीने ने पासे तो प्राप्ति थो ही शके बाकि पताने मोटों माने भगवान न वसे हना वा मान जाए तयारे भगवान हाथ आवे स्यादवाद समझ वो बहु मुशकिल चे पुतानु कल्यान साहिवू करवानु छे अब अधी अपिक्षा ये बात ये करी छे ते स्यादवाद समझ वो मिश्केल छे पुतानु कल्यान साहिवू करवानु छे कृपाल देव कहे छे कि जगतनी लीना ने बैठा मफतमा जो ये छे अर्थाँ शाक्षी रुपे रहेचे तो या धिन प्रवर्तूं पड़े तेमा तन्मेन थता नाता द्रश्टा तरीके रहेचे येले शाक्षी रुपे रेबाद तेमने नवईन बंद थतों नथे आने जुना बंद करमना निर्जेरता जाईचे आ प्रमाने आ विवेचन पन पूरू थेयों आने आ पत्र पन पूरू थेयों एले आगलनों 166 मों पत्र आवतिकाल लेशे